Welcome back friends, और ये जो वीडियो है Part 5 है। Part 4 में हमने एप्लीकेशन दिया था अपने प्रिंसिपल को ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट के लिए, और उसी में जो अथवा में दिया है और में दिया है, you are Rakesh Mishra, write a letter to your friend Manish inviting him to attend your younger brother's birthday party. ध्यान देना, हम अभी तक जितने भी एप्लीकेशन देखे हैं, लेटर्स देखे हैं, उसमें आ, लेटर्स में ऐसा होता था कि हम अपने भाई की शादी में अपने दोस्त को बुलाते थे, लेकिन यहाँ पे भाई के बर्थडे में अपने दोस्त को बुला रहे हैं। ये एक मेजर डिफरेंस है, तो ध्यान से देखना हम इसको कैसे लिख सकते हैं। शुरू करते हैं। सबसे पहले तो जो नाम जिसका जो लिखने वाला है, जो राइटर है, उसका नाम तो सबसे नीचे रहता है, और जो सबसे नीचे लिखा है नाम, उसका जो एड्रेस रहेगा वो रहेगा सबसे ऊपर। ठीक है, सो जैसे दिस, लिखा है कि you are Rakesh Mishra, तो Rakesh Mishra सबसे नीचे और उसका एड्रेस जो है वो सबसे ऊपर। अगर क्वेश्चन पेपर में नहीं दिया है तो ठीक है, अपने हिसाब से लिख लो। तो हमने अपने हिसाब से लिख दिया है क्या, 216/3 टीटी नगर भोपाल। ये कोई भी एड्रेस आप लिख सकते हैं। आ, कोई नंबर का यूज़ करते हैं तो ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखता है, तो यहाँ पे हमने नंबर्स का यूज़ किया 216/3 टीटी नगर भोपाल। उसके नीचे हम लिखेंगे डेट। ठीक है, सबसे ऊपर क्या हो गया, एड्रेस, उसके नीचे डेट, और यहाँ से हमारा सैल्यूटेशन और यहाँ पूरा मैसेज हमारा लिखा रहेगा। डियर मनीष, है ना, write a letter to your friend Manish. Manish को हमने लिखना है, dear Manish, I am fit and fine here, मैं बहुत बढ़िया हूँ यहाँ पे, here and hoping the same for you, और तुम्हारे लिए भी यही आशा करता हूँ। My brother's birthday is on twentieth March या मार्च ट्वेंटीथ। सो यहाँ पे हमने क्या बताया कि मेरे भाई का बर्थडे कब है, 20 मार्च को है। I invite you to the birthday party, और मैं आपको इनवाइट करता हूँ birthday party में। We will have fun together, हम बहुत मजे करेंगे एक साथ। We will have fun together. Other friends are also coming, दूसरे फ्रेंड्स भी आ रहे हैं। I will be waiting for you, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा होऊँगा। रेस्ट ऑन मीटिंग। अच्छा देखो, यहाँ पे जो हमने पूरा मैसेज छाप दिया कि हाँ हाँ ये करना है ये करना है, उसके नीचे देखो क्लोजिंग जरूरी है। जब कभी आप फोन पे बात कर रहे हो तो एकदम से फोन नहीं काटते हो कि ऐसे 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 तुरंत कट नहीं। आप जब भी फ़ोन करते हो तो लास्ट में हाँ अच्छा ठीक है रखते हैं ना, ओके और सब बढ़िया, ठीक है, ऐसे करते हैं। सो यहाँ पे पत्र में भी क्लोजिंग हमारी कुछ ना कुछ होनी चाहिए। तो हमने क्लोजिंग क्या रखी यहाँ पे, रेस्ट ऑन मीटिंग, यानी बाकी सारी चीजें मिलने पर, शेष मिलने पर। रेस्ट का मतलब यहाँ पे रेस्ट नहीं, आराम नहीं है, रेस्ट का मतलब यहाँ पे है शेष, बाकी, है ना, बाकी मिलने पर। और सब ये हो गया, उसके बाद फिर हम लास्ट में क्या लिखेंगे, योर्स सिंसियरली Rakesh Mishra. एक चीज और ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर एल वाई से एंडिंग होती है, जैसे ओबीडिएंटली, फेथफुली, सिंसियरली, तो यहाँ पे जो हम योर्स लिखेंगे ना, तो ये इसके साथ लास्ट में एस जरूर ऐड करना, ठीक है, U Y O U R S, ये होना चाहिए। कुछ लोग गलती से यहाँ पे एपोस्ट्रोफी लगा देते हैं, यह भी एक गलत तरीका है, सही तरीका केवल यह है, योर्स सिंसियरली Rakesh Mishra. तो इस तरह से आपको ये, अ, पत्र अपने दोस्त को लिखना है, अपने भाई के बर्थडे में उसको बुलाना है। आई होप कि ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर आ गया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना, अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, है ना। मिलते हैं अगले वीडियो में।